गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज हम आपकी बुक मैरीगोल्ड क्लास थर्ड का चैप्टर सेकंड पढ़ेंगे, जो कि एक स्टोरी है मैजिक गार्डन के बारे में। मैजिक गार्डन पता है आपको? मैजिक मीन्स जादू होता है और गार्डन जहाँ ढेर सारे फूल होते हैं, पेड़ होते हैं, उसको गार्डन बोलते हैं। ठीक है? तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। The magic garden was in a school playground. Magic garden कहाँ था? वाज मीन्स था in a school playground, school के प्लेग्राउंड। प्लेग्राउंड उसे बोलते हैं जहाँ बच्चे खेलते हैं, उसको बोलते हैं प्लेग्राउंड। ठीक है? It was very pretty. Pretty means सुंदर, ये बहुत सुंदर था। ठीक है? वॉज मीन्स था होता है, यहाँ भी वॉज मीन्स था है। Magic garden was in a school playground. एक मैजिक गार्डन था, जादुई बागीचा था, जो कि स्कूल के प्लेग्राउंड में था। It was very pretty, ये बहुत सुंदर था। Sunflowers and roses stood high against the wall. Sunflowers मतलब सूरजमुखी का फूल जो होता है, एंड रोजेस गुलाब का फूल, स्टूड मतलब खड़े हुए थे, हाई अगेंस्ट द वॉल दीवार के सहारे से वो ऊंचे ऊंचे खड़े हुए थे। ठीक है? There were also marigolds, poppies and pansies. वहाँ था, क्या था? मैरीगोल्ड भी थे, पॉपीज भी थे और पैंसीज मतलब रंग बिरंगे फ्लावर थे वहाँ पर। गार्डन में तो रंग बिरंगे फ्लावर होते ही हैं। ठीक है? The sunshine fell on this garden more than on any other. जो गार्डन था, गार्डन में जो है यहाँ पे सनशाइन, सनशाइन फेल मतलब धूप जो है वहाँ पर सूरज की किरणें, फेल मतलब गिरना पड़ती थी या गिरती थी, ऑन दिस गार्डन मोर अधिक पड़ती थी। ठीक है? या सनशाइन जो है ये गार्डन पर अधिक पड़ती थी देन एनी अदर किसी और गार्डन के अपेक्षा। ठीक है? मतलब किस हर जगह के बजाय यहाँ गार्डन में धूप अधिक आती थी। And the flowers dance and sang happily. और जो है फ्लावर्स जो फूल जो है डांस करते थे और गाना गाते थे। जब धूप आती थी तो वहाँ फूल और जो है फूल जो फ्लावर्स होते थे वो नाचते थे और गाना गाते थे खुशी खुशी, हैप्पीली मीन्स खुशी खुशी। They said to one another, वे एक दूसरे से कहते थे, we have hundreds of little gardeners, हमारे पास सौ से अधिक ना, हंड्रेड सौ से सौ सौ लिटिल गार्डनर्स मतलब जो है छोटे छोटे माली हैं। किसको बोलते थे पता? ये छोटे छोटे बच्चों को बोलते थे। They were the children from the school, वो स्कूल के बच्चे थे जो कि फूलों की देख रेख करते थे। तो वो फूल उनके बारे में बोल रहे थे कि we have hundreds of little gardeners, हमारे पास सौ छोटे छोटे माली हैं जो हमारी देख रेख करते हैं। वे स्कूल के बच्चों के बारे में कह रहे थे। वन सनी मॉर्निंग, एक सनी मॉर्निंग पता है आपको? सनी मतलब जिस दिन अच्छी अच्छी धूप निकलती है, धूप जो है रहती है, उसको बोल सनी मॉर्निंग। एक सनी मॉर्निंग, एक जो है धूप निकली थी सुबह को, तो सुबह जो है सनी मॉर्निंग को फ्लावर्स वर टॉकिंग, जो फ्लावर्स थे वो आपस में बात कर रहे थे। One sunny morning the flowers were talking to the birds. एक जो है सनी मॉर्निंग को जो फ्लावर्स जो है बात कर रहे थे, किससे बात कर रहे थे? पक्षियों से, चिड़ियों से बात कर रहे थे। टॉकिंग माने बात कर करना, और वर थे ना, वर मीन्स थे होता है तो फ्लावर्स। तो वन सनी मॉर्निंग, एक सुबह जहाँ जब धूप निकली हुई थी, सनी मॉर्निंग सुबह धूप निकली हुई तो सुबह सुबह को फ्लावर्स जो है बर्ड्स से बात कर रहे थे। क्या बात कर रहे थे, चलिए देखते हैं। I love all the children, वो कह रहे थे फ्लावर्स की हम सभी चिल्ड्रन से, सभी बच्चों से प्यार करते हैं। But I love the dear little ones, उसमें से मतलब एक छोटा है उससे बहुत प्यारा है, उससे मैं बहुत प्यार करता हूँ। फ्लावर हम बहुत प्यार करते हैं, ये फ्लावर्स बोल रहे थे, बच्चों के बारे में बोल रहे थे कि I love all the children, सभी बच्चे प्यारे हैं, सभी बच्चों को मैं प्यार करता हूँ। बट लेकिन I love the dear little ones most of all, मैं सबसे अधिक सब बच्चों में से एक छोटा बच्चा है उसको मैं अधिक प्यार करता हूँ। सैड द पॉपी, किसने कहा? ये पॉपी ने कहा। पॉपी एक फ्लावर है, उसने कहा, ठीक है। I like them to bring theirs watering cans and water my thirsty roots. अब पॉपी ने क्या कहा? मैं पसंद करता हूँ, पसंद करती हूँ उनका मेरे लिए, हमारे लिए लाना, ब्रिंग माने लाना होता है, there watering cans, उनके वाटरिंग कैंस में जिसमें पानी भर के लाते हैं, डालते हैं पेड़ पौधों में, उसको वाटरिंग कैंस बोलेंगे। तो उनके वाटरिंग कैंस में जो है पानी भरकर जब वो लाते हैं और हमारे प्यासी जड़ों में, थर्स्टी रूट्स, प्यासी जड़ों में वो पानी डालते हैं, मुझे उनका ये काम करना बहुत पसंद आता है। वो छोटे अपने नन्हे नन्हे हाथों से वाटरिंग कैन में पानी भर कर लाते हैं और हमारी प्यासी जड़ों में डालते हैं, तो मुझे ये काम उनका बहुत पसंद आता है। फिर देखिए नीचे, yes said the marigolds, marigolds ने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई और कहा हाँ, the boys are good to us too, they dig the ground so well. Marigolds ने कहा हाँ जो बॉयज़ होते हैं वो भी बहुत अच्छे हैं और जो हमारे लिए वो क्या करते हैं, बहुत ही गड्ढे अच्छी तरह से ग्राउंड में खोदते हैं। मतलब वो बच्चों की तारीफ़ कर रहे थे कि किस तरह से वो पानी लाते हैं, किस तरह से वो गड्ढे खोदते हैं उनके लिए, उनकी देखभाल करते हैं। आइए नेक्स्ट पेज पर आइए।
We love the little children said the tiny birds. Birds ने कहा, छोटी सी चिड़िया ने कहा कि हम सभी जो है छोटे बच्चों से प्यार करते हैं। They are kind and they bring bread for us. वे बहुत दयालु, यहाँ पे काइंड मतलब क्या होता है? दयालु, और दे मतलब वे, वे बहुत दयालु हैं और they brings bread for us, वे हमारे लिए क्या लाते हैं? ब्रिंग माने लाना आना आया था ना अभी आके, वे हमारे लिए क्या लाते हैं? ब्रेड फॉर अस, हमारे लिए ब्रेड का टुकड़ा लाते हैं, ब्रेड लाते हैं हमारे खाने के लिए। कौन बोल रहा है? टाइनी बर्ड, छोटी चिड़िया बोल रही है। ऑल द फ्लावर सेड, सभी फूलों ने कहा, we must work hard to make our dresses very pretty for the children will be here soon. ये जब जो है इस तारीफ़ कर रहे थे बच्चों की, फिर उन्होंने उसमें से फ्लावर्स ने आपस में कहा कि हम सबको क्या करना चाहिए, ये मस्ट माने होता है चाहिए, ठीक है। ऑल द फ्लावर्स, सभी फूलों ने कहा, वी मस्ट हमको चाहिए, वर्क हार्ड कड़ी मेहनत करना, टू मेक our dresses हमारे ड्रेसेस कलरफुल ड्रेसेस होते हैं ना उनके, जो ये फूल पत्तियाँ होती हैं उनके ड्रेसेस तो ही होते हैं। तो make our dresses very pretty, हमारे कपड़ों का, हमारे जो है पोशाकों को बहुत सुंदर बना लेना चाहिए। फॉर द चिल्ड्रन, किसके लिए? बच्चों के लिए, है ना। बच्चे जब फूल देखते हैं तो बहुत खुश होते हैं ना, इसलिए उन्होंने कहा फूलों ने कि हमको चाहिए कि कड़े हम मेहनत करके अपने जो जो ड्रेसेस हैं उनको बहुत सुंदर बना लें बच्चों के लिए, जो कि जल्दी ही आने वाले हैं। हेयर सून, जल्दी ही आने वाले हैं, विल भी पहुंचने वाले हैं, वहाँ पर आने वाले हैं, तो आ जा, आ जाए मतलब आ जाएंगे। विल मतलब यहाँ तो गे लगेगा, तो वो जल्दी ही आ जाएंगे। तो उनके लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें अपने ड्रेसेस को सुंदर सुंदर कर लेना चाहिए। द सन सेड, सूरज ने कहा, I will help you also. यहाँ पे सूरज ही बात कर रहा है, उसने कहा I will help you also, मैं भी आप सबकी हेल्प करूँगा। आल्सो माने भी, भी होता है और टू माने भी, भी, भी होता है। तो यहाँ पर सूरज बोल रहा है I will, मैं करूँगा, हेल्प मदद तुम सबकी, मैं भी, मैं भी तुम सबकी हेल्प करूँगा, मदद करूँगा, ठीक है। For nothing pleases me better than to see the children running about in the golden sunshine. तो सूरज ने कहा क्या मैं भी तुम्हारी हेल्प करूँगा, क्योंकि जो बच्चे खुश होते हैं, बच्चे कब खुश होते हैं? वो नहीं, बच्चों को वो धूप में दौड़ता हुआ खेलता हुआ देखकर बहुत खुश होता। फॉर नथिंग प्लीजेस, कुछ और मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे कुछ और पसंद नहीं करता, पसंद पसंद करना खुशी देना होता है। फॉर नथिंग, मुझे कुछ और पसंद नहीं करता, मेरे लिए कुछ और अच्छा नहीं है। बेटर देन, उससे बेहतर, टू सी देखना, बच्चों को दौड़ते हुए, रनिंग दौड़ते about in the garden sunshine, जो गार्डन की धूप में, गार्डन की सूरज की किरणों में जो बच्चे दौड़ते हैं, तो उसको देख कर उस वो, वो जो है दौड़ना उनका बहुत अच्छा लगता है। इसके अलावा उसे कोई अच्छा नहीं। सूरज बोलता है कि नथिंग, कुछ भी कुछ भी मुझे इतनी खुशी नहीं देता जितना कि बच्चे दौड़ते हुए हैं धूप में, उनको देखकर अच्छा लगता है। ये किसने कहा? ये सूरज ने कहा, ठीक है। सडनली अचानक द चिल्ड्रन केम, बच्चे आ गए, आउट लाफिंग एंड सिंगिंग, मतलब हँसते हुए और गाना गाते हुए। अचानक ही बच्चे, अचानक बच्चे वहाँ पर आ गए जो कि हंस रहे थे और गा रहे थे। And the flowers stop their songs and to listen to them. तो फ्लावर्स ने क्या किया? फ्लावर्स स्टॉप हो गए, जितने फूल है वो रुक गए। Their song, उनके सॉन्ग को सुनने के लिए, सुनते हुए वे स्टॉप हो गए, ठीक है। Oh look at the tall sunflower, ओ देखो लंबे से सूरजमुखी को देखो, टॉल हाँ सूरजमुखी को देखो। बच्चे बस बात कर रहे हैं कि बच्चे आपस में सब बात कर रहे हैं। Oh look at the tall sunflowers, उस लंबे सूरजमुखी को देखो। सेड द वन चाइल्ड, एक बच्चे ने कहा। And the sunflower lifted its head very proudly, जब इतना सुनना था तो सनफ्लावर ने अपना सर वेरी प्राउडली, बहुत ही घमंड से अपना सर ऊपर उठा दिया, ठीक है। वेरी प्राउडली मतलब जिसकी तारीफ हुई तो उसको थोड़ा सा वो गुरु उसने अपना प्राउडली से प्राउड करके अपना सर धूप में उठा दिया, ठीक है, सर उठ गया ऊपर। अनदर चाइल्ड सेड, दूसरे बच्चे ने कहा, अनदर मतलब दूसरे, दूसरे बच्चे ने कहा, I love the marigolds in his in its golden dresses. उसने जो है उसकी तारीफ़ की। देखिए एक बच्चे ने सनफ्लावर की तारीफ़ की, दूसरे बच्चे ने किसकी तारीफ़ की? मैरी गोल्ड की। उसने कहा कि मुझे मैरी गोल्ड के गोल्डन ड्रेस, सुनहरे जो सुनहरे कपड़ों में जब वो सुनहरे ड्रेस, उसके मुझे बहुत प्यार करता हूँ, मैं मैरी गोल्ड के सुनहरे कपड़ों को बहुत प्यार करता हूँ। The marigold smile happily, जब मैरी गोल्ड ने इतना सुना तो वो भी स्माइल कर दिया खुशी खुशी कि मेरी तारीफ़ हो रही है। तो एक बच्चे ने सनफ्लावर की तारीफ़ की तो सनफ्लावर ने भी अपना प्राउड दिखाया, और एक बच्चे ने मैरी गोल्ड की तो मैरी मैरी गोल्ड ने भी अपना वो भी इतराया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पे। It was indeed a magic guard garden. It was indeed, वास्तव में ये एक जादुई गार्डन था। Because it had fairies too, क्योंकि इसके, क्योंकि यहाँ पर परियाँ भी थीं। फेरीज मतलब परियाँ, टू माने भी हम बताया था ना हमने, आल्सो माने भी, भी होता है और टू माने भी होता है। तो यहाँ पर it was indeed a magic garden, वास्तव में यह एक मैजिक गार्डन था क्योंकि इसमें यहाँ पर परियाँ भी आती थीं। They danced and sang sweet song which only the children could hear. वे नाचती थीं और गाना गाती थीं मीठे मीठे, जो कि सिर्फ बच्चे ही सुन सकते थे उनको, मतलब वो उस परियों के गाने को छोटे छोटे बच्चे ही सुन सकते थे, इसलिए इसको जादुई गार्डन कहा गया है। After a time the fairies came out dancing and talked with the children. After time मतलब जो है कुछ समय बाद जो है परियाँ आई और जो है उन्होंने डांस किया और बात की। किससे बात की? विद द चिल्ड्रन, बच्चों से साथ बात की, ठीक है। Their dresses were made of flowers, उनके जो है जो ड्रेसेस थे, वस्त्र थे, कपड़े थे, वो कैसे थे, किसके बने हुए थे? फ्लावर्स के बने हुए थे। And their wings of sunshine, और उनके जो है पर थे, परियों के पर होते हैं ना, तो परियों के जो पर थे वो धूप के बने हुए थे, सनशाइन सूरज की किरणों के बने हुए थे, मतलब चमक रहे थे। समझ में आया? The magic garden was quiet that night. तो मैजिक गार्डन जो है, अब जो रात हो गई थी तो मैजिक गार्डन क्या था? शांत था ना, शांत था, रात में तो शांत रहेगा। The flowers and birds were asleep and dreaming, जो फ्लावर्स थे और जो बर्ड्स थे, फूलों और फूल और जो पक्षी थे वे सो गए थे और सब सपने सपने देख रहे थे। फॉर द नेक्स्ट डे, अगले दिन के, है ना, सो गए थे और अगले दिन के सपने देख रहे थे। When the children would come again, जब बच्चे कल फिर दोबारा आएंगे, कल फिर यहाँ पर दोबारा आएंगे, उस दिन के वो सपने देख रहे थे। तो इस समझ में आया कि गार्डन जो है फूल होते हैं, पेड़ होते हैं, लेकिन बच्चों के बिना गार्डन अधूरा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेन जो है, यहाँ पे फूल और पक्षियों को क्या पसंद था? छोटे छोटे बच्चे पसंद थे, ठीक है। तो ये आपका वास्तव में एक मैजिक गार्डन था, ठीक है। देखिए न्यू वर्ड, देखिए इसमें न्यू वर्ड क्या है, देखिए मैजिक। मैजिक तो पता है ना, जादू। जादू जो है, जादू आपने बहुत देखी होगी फिल्म स्टोरी या फिर कार्टून में देखा होगा कि इसमें जो जादूगर होता है ना, तो मैजिक करता है, वो मैजिक है यहाँ पर। ये गार्डन, गार्डन तो बता दिया हमने आपको, जहाँ फूल होते हैं, पेड़ होते हैं, बच्चे होते हैं, खेलने जाते हैं, उसे गार्डन बोलते हैं। और गार्डनर्स जो होते हैं, जो गार्डन की देख रेख करते हैं, फूलों की देख रेख करते हैं, पेड़ में पानी डालते हैं, फूलों की देख रेख करते हैं, उनको बोलते हैं गार्डनर्स। और प्ले ग्राउंड किसे बोलते हैं? मैदान को बोलते हैं, जहाँ हम सब खेलते हैं, बच्चे भी खेल, बच्चे खेलने आते हैं ना प्ले ग्राउंड में, उसे बोलते हैं प्ले ग्राउंड। फिर ये सनशाइन, सन पता है सन मीन्स क्या होता है, और सनशाइन सन की चमक यानी सूरज की किरणें यानी धूप, ठीक है। और फिर गोल्डन, गोल्डन मतलब सुनहरा, गोल्ड मतलब सोना होता है और गोल्डन मतलब सुनहरा होता है। और ड्रीमिंग में क्या होता है? सपना, सपना ना, समझ में आया सबको, ठीक है। बाय।